श्री कृष्ण के अनुसार रोज सुबह ये दो काम कर लो, दुनिया पर राज करोगे। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल पे। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हो तो ये वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो बिना विलंब किए शुरू करते हैं। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि सुबह जो भी ये चीज़ खाएगा वो धन ऐश्वर्य को पाकर तृप्त हो जाएगा। ये चीज़ सुबह खाने से जीवन में कभी धन की कमी नहीं रहेगी। हर कार्य सफल और संपन्न होगा। माँ लक्ष्मी की कृपा निरंतर बनी रहेगी। व्यक्ति ऐश्वर्य विलास में खेलेगा। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण का पूरा जीवन मानव जाति के लिए विशेष शिक्षाप्रद है। सुदामा के साथ मित्रता हो या अर्जुन को गीता का ज्ञान देना, भगवान श्री कृष्ण का जीवन हर पल हमें कुछ न कुछ जरूर सिखाता है। धर्म पंडित कहते हैं कि श्री कृष्ण के बताए मार्ग पर यदि चला जाए तो जीवन की सारी कठिनाइयाँ दूर हो सकती है। तो जानते हैं श्री कृष्ण भगवान क्या कहते हैं। साथ ही हम देखेंगे कि ऐसे कौन से कार्य है जिसे करने से हम प्रभु और माँ लक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं। कौन सी वो चीज़ है जिसे सुबह खाने से आपका जीवन सफल संपन्न हो जाएगा। आइए इस वीडियो में देखते हैं, लेकिन उससे पहले जानते हैं भगवान श्री कृष्ण और क्या कहते हैं।
अनन्याश्चिन्तयन्तो मां ये जना पर्युपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम्।
जो अनंत प्रेमी भक्त मेरा चिंतन करते हुए निष्काम भाव से पूछते हैं, उन्हें जो चाहिए वो मिल सके और उनके पास जो कुछ भी है उसकी रक्षा करने का जिम्मा मैं उठाता हूँ। अन्य श्लोक में वे कहते हैं, तुम मेरा चिंतन करो लेकिन साथ ही अपना काम भी करते रहो। यानी अपना काम छोड़कर केवल भगवान का नाम लेते रहने के लिए भगवान श्री कृष्ण नहीं कहते, लेकिन ईश्वर आराधना जरूरी है। तो सुबह शाम घर के मंदिर में दीप जरूर जलाने चाहिए। सुबह घर में पूजा जरूर होनी चाहिए और साथ ही प्रभु का नाम स्मरण भी होना चाहिए। उसके बाद ही दैनंदिन जीवन की शुरुआत होनी चाहिए। दीपक और धूप के धुएं से वातावरण की नकारात्मक ऊर्जा खत्म हो जाती है। वास्तु के अनुसार हर रोज घर में दीपक जलाने से वास्तु के कई दोष दूर हो जाते हैं। दोस्तों, दिन में नौ बार की हुई किसी भी वक्त वाली प्रार्थना अंतर्यामी तक पहुंची जाती है। सूर्य से आरोग्य की, अग्नि से शरीर की, शिव से ज्ञान की, विष्णु से मोक्ष की, दुर्गा माँ से रक्षा की, भैरव से कठिनाइयों को पार करने की, सरस्वती से विद्या के तत्व की, लक्ष्मी से ऐश्वर्य वृद्धि की, पार्वती से सौभाग्य की, शची से मंगल वृद्धि की, स्कंद से संतान वृद्धि की और गणेश जी से सभी वस्तुओं की प्राप्ति हेतु प्रार्थना करनी चाहिए। लेकिन सबसे पहले सुबह क्या करना चाहिए, आइए देखते हैं।
दोस्तों, हर सुबह हमारे शरीर और मन में नई ऊर्जा लेकर आती है। दिन की शुरुआत यानी सुबह अगर अच्छी हो तो पूरा दिन अच्छा बीतता है। जीवन में सुबह का आनंदपूर्वक सुख सागर अगर प्राप्त हो जाए तो व्यक्ति माता लक्ष्मी की कृपा पा लेता है। सुबह जल्दी उठना मनुष्य को स्वस्थ, धनी और बुद्धिमान बनाता है। भगवान श्री कृष्ण के अनुसार व्यक्ति की वो सभी मार्ग सुबह की शुरुआत में ही खुलते हैं जो आप प्राप्त करना चाहते हैं। इसीलिए पूजा, यज्ञ, तीर्थस्थल का दर्शन कोई भी मंगलकारी सुबह के समय में ही संपन्न करना उत्तम फलदायी माना गया है। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि व्यक्ति को सुबह उठकर धरती को स्पर्श अवश्य करना चाहिए। इससे व्यक्ति के तन मन में पूरे दिन भर सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह बना रहता है। ऐसा व्यक्ति सफलता हासिल करता है। धरती माता हमारा बोझ उठाती है। इसीलिए शास्त्रों में बताया जाता है, मनुष्य को सुबह उठकर धरती माँ को स्पर्श अवश्य करना चाहिए। इससे आपके बिगड़े काम बनते चले जाएंगे। आप जिस भी कार्य में हाथ डालेंगे वो सफल संपूर्ण हो जाएगा। दोस्तों, दरअसल हमारा शरीर भी भूमि तत्वों से बना है। धरती हमारे लिए माँ के स्वरूप है। जो भी हम इसमें बोते हैं उसे ही पल्लवित पोषित करके हमें वापस दे देती है। अन्न, जल, औषधियाँ, फल, फूल, वस्त्र, आश्रय आदि सब धरती की ही then है। इसीलिए हम सबको धरती माता का ऋणी होना चाहिए। सुबह पवित्र उदक से किया स्नान हमारे शरीर को पवित्र कर देता है। दोस्तों, गंगा जल का हमारे शास्त्रों में बहुत ही महत्व है। पुराणों में वर्णित है कि गंगा एक ऐसी नदी है जिसमें स्वयं देवताओं ने स्नान किया है। इसी कारण गंगा के जल को बहुत ही ज़्यादा पवित्र माना जाता है। अगर आप नहाने के पानी में दो चार बूंद गंगा जल डालकर उस पानी से स्नान करते हैं तो आपके सभी पाप कर्म नष्ट हो जाते हैं। सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति होती है। जीवन में कामयाबी मिलती है। गंगा जल के स्पर्श से शरीर के अंदर की नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है। ग्रहजनित दोषों से छुटकारा मिल जाता है। जो लोग शनि से पीड़ित है, राहु केतु से पीड़ित है, वो सब दुष्प्रभाव तुरंत ही खत्म होने लगते हैं। एक श्लोक में शनिदेव ने स्वयं कहा था, जो मनुष्य मेरे क्रोध से बचना चाहता है वो रोज नहाने के पानी में गंगा जल डालकर स्नान करे। दोस्तों, रोज रात को सोते समय तांबे के लोटे में जल भरकर उसमें थोड़ा सा गंगा जल मिला ले, फिर पूरी रात भर उसे अपने सिरहाने रखे। सुबह के समय इस जल से अपने बिस्तर पर छींटे मारे, बाकी जल को पी ले। नियमित जो मनुष्य ऐसा करता है उसे युगों युगों की प्राप्ति हो जाती है।
ऐसे व्यक्ति सफल जीवन का आनंद पा लेते हैं। सहस्र चंद्रायन व्रत का जो फल कहा गया है, उससे अधिक फलों की प्राप्ति गंगा जल पीने से मिलती है। गंगा जल पीने से अश्वमेध यज्ञ का फल मिलता है। मान्यता है कि अगर मृत्यु के समय व्यक्ति के मुंह में गंगा जल डाल दिया जाए तो उसके पाप कर्म नष्ट हो जाते हैं, उसे मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। गंगा जल कभी भी अशुद्ध नहीं होता और ना ही कभी ये सड़ता है। गंगा जल का छिड़कावा दिव्य शक्तियों से भरा रहता है। देवी गंगा पाप काटने वाली और कष्टों का उद्धार करने वाली मानी जाती है। शिव पुराण में भी बताया गया है कि नियमित अपने वस्त्रों पर गंगा जल का छिड़काव करने से व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। व्यक्ति स्वर्गलोक की प्राप्ति कर लेता है। दोस्तों, सनातन धर्म में लौंग को बहुत पवित्र माना गया है। लौंग पूजा के अलावा मंत्र तंत्र में भी इस्तेमाल होती है। उसे ऊर्जा का वाहक माना गया है। किस्मत बदलने या सपनों को पूरा करने के हेतु ये उपयुक्त मानी गई है। माना जाता है कि लौंग में देवी दुर्गा का वास होता है, माँ लक्ष्मी का भी वास होता है। तो रात को सोते समय तकिए के नीचे लौंग रखे। सुबह उठने के बाद उस लौंग को पानी के साथ निगल ले। इसे दांतों से चबाए नहीं। कहते हैं इससे नौ देवियों की कृपा प्राप्त होती है। उनकी कृपा से धन, ऐश्वर्य, बुद्धिमत्ता और निडरता की प्राप्ति होती है। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों से शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलिएगा। अब आपको बताते हैं कि वो कौन सी चीज़ है जो सुबह के समय व्यक्ति को ज़रूर खानी चाहिए। दोस्तों, सुबह की पूजा में आप भगवान पर फूल की माला या उनके चरणों में फूल अवश्य चढ़ाते होंगे। अब जब भी आप सुबह के समय काम पर निकलते हो तो उससे पहले आपको भगवान पर चढ़ाए गए फूलों में से किसी भी एक फूल की पंखुड़ी आशीर्वाद समझकर जरूर खा लेना चाहिए। इससे आपको भगवान की कृपा प्राप्त होती है। प्रभु कृपा से आपको हर कार्य में सफलता मिलती है, आत्मविश्वास में वृद्धि होती है, भाग्योदय होता है और ऐसी सफलता हमेशा धनदायी होती है। इसी के साथ सुबह घर से निकलने से पहले दो चार दाने चावल के आवश्यक खा ले। यह आपको माँ लक्ष्मी की असीम कृपा दिलाएंगे। जब भी आप किसी महत्वपूर्ण काम के लिए बाहर जाएं तो मीठा अवश्य खा ले। इससे आपके कार्यों में शुभता आती है। हर रोज घर से निकलने से पहले दही शक्कर का सेवन करना शुभ शगुन माना जाता है। इससे कार्यों में सफलता मिलती है। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण यह भी बताते हैं कि माथे पर लगाया गया चंदन का तिलक मनुष्य को विजय प्राप्ति कराता है। शास्त्र में बताया गया है कि सुबह के समय माथे पर तिलक लगाकर जो व्यक्ति कार्य पर निकलता है उसके पीछे प्रभु की शक्ति हमेशा खड़ी रहती है। उस व्यक्ति का कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाता, विरोधियों को वो परास्त कर देता है। चंदन का तिलक लगाने से लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहती है। घर में रोग शोक नहीं रहते। चंदन का तिलक लगाने से ज्ञान तंतु संयमित और सक्रिय रहते हैं।
चंदन का तिलक ताजगी लाता है और ज्ञान तंतुओं की कार्यशीलता बढ़ाता है। शास्त्रों में वर्णित है कि जो लोग नियमित रूप से सूर्य को अर्घ्य देते हैं, तुलसी को जल चढ़ाते हैं, वे घर परिवार और समाज में मान सम्मान पा लेते हैं। सूर्योदय को अर्घ देने की परंपरा वैदिक काल से चली आ रही है। सूर्य को अर्घ देने से रोगों का नाश होता है, आत्मा शुद्ध रहती है, स्वास्थ्य और सुखों में वृद्धि होती है और तुलसी की छोटी सी सेवा में भी देवी देवताओं की कृपा प्राप्त हो सकती है। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबाना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो के साथ। Thanks for watching.